Hello my dear friends, once again welcome back to my channel. आज वीडियो में फ्रेंड्स मैं अपने हाइब्रिड गुड़हल में कुछ काम करूँगी जो हर किसी को इस टाइम अपने गार्डन में ये काम कंप्लीट कर लेनी ही चाहिए। आगे इस प्लांट से बहुत मात्रा में फ्लावरिंग लेने के लिए, क्योंकि गुड़हल जो प्लांट हैं फ्रेंड्स परमानेंट होने के साथ साथ पूरे तीन सौ पैंसठ दिन ये प्लांट फ्लावरिंग करती है। और जो समर सीजन है फ्रेंड्स उस टाइम इस प्लांट में बहुत अधिक मात्रा में फ्लावरिंग होती है। तो मेरे प्लांट में अभी भी फ्लावरिंग हो ही रही है, कंटिन्यू फ्लावरिंग हो रही है और इसमें कलियाँ भी बनी हुई हैं। जबकि फ्रेंड्स मैं हिल स्टेशन के नियर रहती हूँ तो हमारे यहाँ ठंडक ज़्यादा होने की वजह से गुड़हल में थोड़ी सी विंटर सीजन में कम फ्लावरिंग होती है, लेकिन समर आने से पहले इसमें कुछ काम करना बहुत ज़रूरी है, चाहे आप गर्म प्लेस में रहते हैं या ठंड वाली प्लेस में। और ये जो गुड़हल है फ्रेंड्स ये मेरा देसी गुड़हल है और काफ़ी लैगी सा हो गया है, इसकी जो हाइट हो गई है फ्रेंड्स मेरे से ज़्यादा, तो कम से कम ये साढ़े छः से सात इंच तक की पहुँच गई है इनकी हाइट। तो काम जो शेयर करूँगी फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले जो काम है फ्रेंड्स, हमें क्या करना है, एक कटर लेना है। आप कोई सी भी कटर का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले उसे एक बार डिटॉल या सैनिटाइज़ ज़रूर कर लीजिए। ये मैंने दो गुड़हल का प्लांट निकाला है और दोनों हाइब्रिड है, तो आपके पास चाहे देसी हो या हाइब्रिड हो, दोनों में सेम ही काम करना है इस टाइम। तो ऐसे आप सॉफ्ट प्रूनिंग कीजिए। ये हल्की हल्की सी कटिंग मैं कर रही हूँ, ज़्यादा बड़ी कटिंग नहीं कर रही हूँ। तो ये चार से पाँच इंच तक की आप कटिंग कर सकते हैं। और अगर आपकी प्लांट की हाइट छोटी है फ्रेंड्स तो आप दो दो इंच तक की कीजिए। मेरे प्लांट की हाइट काफ़ी बड़ी है तो मैं इसीलिए इनकी प्रूनिंग कर दे रही हूँ। प्रूनिंग करने से दो बेनिफिट होता है, एक तो जो ये कटिंग्स हमें मिल रहे हैं इनको हम लगा भी सकते हैं, और दूसरा है कि यहाँ से जो हम प्रूनिंग कर रहे हैं, जैसे ये टीप का ब्रांच है, तो यहाँ से क्या होगा कि कम से कम छः से सात इनके न्यू सूट्स ग्रो हो जाएंगे और ढेरों सारे ब्रांचेस ग्रो हो जाएंगे। कुछ इस तरीके से ये देखिए, यहाँ से एकदम घेर बन जाएगा, इतने सारे इनके ब्रांचेस होंगे। और गुड़हल में जितनी ज़्यादा ब्रांचेस होते हैं फ्रेंड्स, उतनी ही मात्रा में ये प्लांट फ्लावरिंग करता है, उतनी ही कलियाँ लगती है। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, आपके पास जो प्लांट है उनकी जितनी ब्रांचेस हैं, हर ब्रांच में एक कट ज़रूर लगाइएगा, चाहे आप दो इंच की कट चाहे करें। उसके बाद का जो काम है ये देखिए, जैसे पॉट में बहुत सारे जंगली घास ग्रो हो जाते हैं तो इनको हमें रिमूव करना बहुत ज़रूरी होता है। इनको रिमूव करने के बाद ही हम जो आगे का काम करेंगे उससे हमारे प्लांट को एनर्जी मिलेगा। और ये जो जंगली घास होते हैं फ्रेंड्स, ये बहुत ही गंदे होते हैं। कुछ ही दिनों में इतने जल्दी बड़े हो जाते हैं और हमारे प्लांट की जितनी भी एनर्जी होती है सॉइल से ये सारे एनर्जी ये घास ले लेते हैं और कुछ ही दिनों में पूरा कवर कर लेता है हमारे पॉट को। तो इनको इसी तरीके से आप रिमूव कीजिए ज़रूर। और जो तीसरा काम है, ये देखिए जो पीली पीली पत्तियाँ हो जाती हैं, ठंड की वजह से ये पत्तियाँ पीली हो जाती है और इस टाइम में स्प्रिंग सीजन है तो पत्तियाँ झड़ भी जाती है, तो ये हटाना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद का जो काम करना है वो है गुड़ाई। गुड़ाई बहुत ही इम्पोर्टेंट वर्क करता है हमारे किसी भी प्लांट से अच्छी फ्लावरिंग और अच्छी ग्रोथ के लिए। तो आप सारे प्लांट्स की गुड़ाई कर दें, आपके पास जितने भी गुड़हल की प्लांट हैं। और अगर आपकी सॉइल हार्ड हो गई है फ्रेंड्स, तो उस कंडीशन में आप कीजिए अपनी प्लांट की रिपोर्टिंग। रिपोर्टिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो रिपोर्टिंग के लिए कुछ भी नहीं, आप प्लांट्स को निकाल लीजिए पॉट से और इनके लिए जो सॉइल आप तैयार करिए फ्रेंड्स है, आप थर्टी परसेंट लीजिए नॉर्मल गार्डन सॉइल और फोर्टी परसेंट सैंड का यूज़ कीजिए और बाकी आप फ्रेंड्स फर्टिलाइज़र का यूज़ करें। आगे मैं शेयर करूँगी कि कौन सा फर्टिलाइज़र देना ज़रूरी है। और इस तरीके से आप अच्छी तरह गुड़ाई ज़रूर करें। जितने भी प्लांट्स हैं हर प्लांट्स की गुड़ाई करना ज़रूरी है। और मेरी सॉइल आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितनी भुरभुरी है, तो ऐसे ही भुरभुरी सॉइल आपको तैयार करना है और रिपोर्ट कीजिए अगर बहुत ही हार्डी सॉइल है आपकी। उसके बाद फ्रेंड्स इस साइड मेरा आ, ये जो देसी गुड़हल है, वाइट कलर के इनमें फ्लावर्स और पिंक कलर का भी फ्लावर्स आते हैं। दो कलर मैंने एक साथ ऐड कर रखा था और कितना अच्छा इनकी ग्रोथ है और काफ़ी लंबाई में पहुंच गया है, काफ़ी लैगी हो गया है। तो इनको भी मैं कट कर देती हूँ और साथ में एक साथ ही फिर आगे का जो काम है वो शेयर करती हूँ। ये जो प्लांट है फ्रेंड्स, लास्ट ईयर ही मैंने कटिंग से ग्रो किया था और दो कलर एक साथ ऐड किया था और अभी वन ईयर कंप्लीट भी नहीं हुआ, रेनी सीजन में मैंने ग्रो किया था। और आप देख सकते हैं कि ये प्लांट इतना हेल्दी और इतना बड़ा हो गया है, काफ़ी अच्छा मेरा ये प्लांट ग्रो हो गया था। इसीलिए मैं इनकी हाइट थोड़ी सी छोटी कर रही हूँ क्योंकि जो देसी गुड़हल होती है फ्रेंड्स वो बहुत ही तेज़ी से बड़े हो जाते हैं। और ये देखिए कितने अनगिनत कटिंग से मिल गए मुझे, तो इनकी रिपोर्टिंग आपके साथ शेयर करूँगी। अब जो मेन काम है फ्रेंड्स वो है फर्टिलाइज़र। फर्टिलाइज़र हम अपने प्लांट को जैसे देंगे ये प्लांट उतने ही जल्दी हमें रिजल्ट भी देगा।
तो उसके लिए मैंने ये बर्मी कंपोस्ट लिया है फिफ्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट मैंने काव डंक लिया है। दोनों को मिक्स कर लेती हूँ। ये दोनों बहुत ही अच्छा काम करता है और जल्दी रिज़ल्ट भी हमें मिलता है प्लांट से। तो आप अपने अकॉर्डिंग फर्टिलाइज़र लीजिए कि कितने प्लांट में आपको देना है। और जब स्टार्टिंग में देते हैं फ्रेंड्स, इस टाइम फरवरी और मार्च में जब हम फर्टिलाइज़र करते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा मात्रा में देना होता है और इससे फर्टिलाइज़र से कोई नुकसान नहीं होता है। अगर आपकी प्लांटिंग की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है फ्रेंड्स तो एक काम कर सकते हैं, ऊपर की सॉइल को आप हटा के आप फर्टिलाइज़र ज़्यादा मात्रा में देके फिर आप सॉइल में मिक्स कर सकते हैं। इससे भी रिज़ल्ट आपको बहुत जल्दी मिलेगा। आपका जो प्लांट है वो जल्दी से रिकवर हो जाएगा फ्लावरिंग के लिए। और इस तरीके से आप फिर सॉइल को, सॉइल में फर्टिलाइज़र को मिक्स ज़रूर करें, जैसे ये मैं कर रही हूँ। फ्रेंड्स, और एक बात, अगर आपकी प्लांट की कंडीशन अच्छी भी है तो भी आप इस टाइम हल्की सी आ, कटिंग ज़रूर करें। और अगर फ्लावर नहीं आ रहा है और पत्तियाँ झड़ रहे हैं सारे, तो इस कंडीशन में भी ये सारे काम करना ज़रूरी है। और अगर आपके प्लांट में मिलीबग का अटैक हो गया तो भी आप इस टाइम हल्की सी प्रूनिंग ज़रूर करें। कोई सी भी प्लांट है आपके पास, ये काम करना बहुत ही ज़रूरी है अच्छे फ्लावरिंग लेने के लिए, क्योंकि आगे इन्हीं का टाइम है और समर सीजन में जो गुड़हल होती है उसमें बहुत मात्रा में फ्लावरिंग होती है, तो ये छोटे-छोटे से काम ज़रूर करें। और एक बात फ्रेंड्स, जब अगर आप रिपोर्टिंग कर रहे हैं, मिट्टी को चेंज कर रहे हैं, तो उसे धूप में बिल्कुल भी मत रखिएगा। धूप में रखने से ख़राब भी हो सकता है, तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए और पानी एक दिन छोड़ छोड़ के ज़रूर दीजिएगा। तो मैंने दो तीन प्लांट तैयार कर लिया है फ्रेंड्स फ्लावरिंग के लिए, तो आप भी ज़रूर करें अपने प्लांट पे ये काम। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और चैनल पे अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन के बटन को भी। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फ्रेंड्स, तब तक के लिए नमस्कार, bye, happy gardening, take care friends.